आशा करता हूं आप सब बहुत अच्छे होंगे। मेरा नाम है Siddhant Agnihotri, StudyGlows पे आपका बहुत बहुत स्वागत है। क्या रिवर्स एजिंग पॉसिबल है? मैं आपको Jelly Fish के बारे में बताऊंगा और फिर बताऊंगा कि क्या इंसान भी ऐसा कर सकते हैं, क्योंकि यहां पे रिसर्चर्स ने कुछ ऐसा बताया है Jelly Fish के बारे में जिसको जान के आप हैरान हो जाएंगे। वैसे Jelly Fish के बारे में आपको बहुत ज्यादा पता नहीं होगा, मैं आपको बता देता हूं कि Jelly Fish इस दुनिया के सबसे मिस्टीरियस ऑर्गेनिजम्स में से एक है। ये मछली नहीं है। आपको लगता होगा मछली, इनको जू प्लैंकटन साइंटिस्ट कहते हैं कि मछली थोड़ा मछली से इतर है। ये 98% इनकी बॉडी तो वाटर है, पानी है। 98% हमारी 70% पानी से बनी है, इनकी 98% पानी से बनी है। और कुछ साइंटिस्ट तो ये कहते हैं कि Jelly Fish सबसे पुरानी है, डायनासोर से भी पुरानी Jelly Fish है। और the most important, climate change का इन पे कोई असर नहीं होता। ऑलिव्स, ऑयस्टर और फाइटोप्लैंक्टन से जितने भी चीजें हैं, कोरल्स, ये सब खत्म हो जाएंगे। Jelly Fish अडाप्ट कर लेती है क्लाइमेट चेंज में। और इसीलिए ये डर है कि पूरी दुनिया में बोलबाला खाली इन्हीं का रहेगा, जहरीली होती है Jelly Fish. Jelly Fish are actually poisonous. हाँ, कुछ इस, बहुत सारी स्पीशीज होती है Jelly Fish की, लेकिन कुछ में तो यह है कि अगर Jelly Fish काट ले, 60 इंसानों की जान ले सकते हैं, इनके जो बॉक्स में जहर होता है। ये हिसाब किताब है। एक बड़ी घिनौनी बात बताऊं, Jelly Fish जहां पे पॉटी करती है वहीं खा लेती है। लेकिन Jelly Fish बहुत ही जबरदस्त क्रीचर्स हैं, आपको ऐसे मिलेंगे नहीं। और एक ग्रुप में नहीं, इंडिविजुअल ट्रैवल करती है ये। और अब साइंटिस्ट ये कह रहे हैं कि ये अमर है। रिवर्स एजिंग का मतलब क्या आप अमर हो गए? तो जरा ध्यान से सुनिएगा, अच्छे से आपको बताऊंगा मैं। बहुत ही टेक्निकल वर्ड्स है, बहुत ही सिंपल तरीके से मैं आपको बताऊंगा, ठीक है। आप टेक्निकल वर्ड्स पे मत जाइएगा, आप मेरी बातों पे ध्यान दीजिएगा। और एक और चीज आपको ध्यान देनी है, चाणक्य नीति का कोर्स आज हम क्लोज कर देंगे। आज ये कोर्स हजार रुपए का हो जाएगा, अभी सिर्फ और सिर्फ तीन सौ रुपए का है, क्योंकि आज पहली क्लास है। मैंने शेड्यूल अपडेट कर दिया है टेलीग्राम ग्रुप पे। टेलीग्राम ग्रुप I hope आपने ज्वाइन कर लिया होगा। चैट बॉक्स में जाइए आपके, वरना आप नंबर पे अपनी रिसीट भेज सकते हो। तो नीति सेवेंटी कूपन कोड यूज करिए। डिस्क्रिप्शन कमेंट बॉक्स में आपका लिंक दिया है, वेबसाइट पे भी आप कोर्स को परचेस कर सकते हो। और अगर आप एप्पल यूजर है तो वहां पे भी कोई दिक्कत नहीं। अगर आपको लगता है कि ये कंटेंट आपको बहुत ज्यादा मदद देंगे तो आ जाइए, मजा आ जाएगी आपको। तो सबसे बड़ी बात यह है कि Jelly Fish के बारे में यहां पे यह पता चला है कि अपनी एज को रिवर्स कर लेते हैं साइंटिस्ट। भाई देखो नाम बड़े खतरनाक खतरनाक है, हमसे तो ना लिए जाएंगे, ठीक है, आपसे लिए जा रहे तो बढ़िया है। क्रिश्चियन सोमर नाइनटीन एटीज के साइंटिस्ट और जॉर्जिया बेस्ट्रेलो है ना, तो बेस्ट्रेलो इन्होंने ट्यूरिप्टोसिस डॉर्नी एक Jelly Fish है, एक स्पीशी है, इसको इमॉर्टल Jelly Fish बोला जाता है, है ना। मैंने बताया ना Jelly Fish की काफी स्पीशीज हैं, तो ये अमर Jelly Fish है, इन्होंने ही फाउंड किया था। अब ये इन्होंने पता लगाया कि भाई Jelly Fish जब आप you know इनको परेशान करते हो तो ये वापस अपनी इनिशियल स्टेज में चली जाती है, यानी कि हम पैदा हुए, मुझे परेशान करोगे मैं वापस घुस जाऊंगा, है ना, ऐसा हिसाब किताब है। जेलीफिश का ये पूरा का पूरा साइकिल होता है। सबसे पहले अंडा, फिर लार्वा। लार्वा मतलब जिनके लेग वेग अंडे से निकलते इंसेक्ट तरीके के लेग वेग नहीं होते, बहुत ही सॉफ्ट बॉडी होती है, ठीक है। ज्यादातर इंसेक्ट्स में आप देखेंगे कि अंडे के बाद वो लार्वा बनते हैं, तो उसके बाद फिर पेनुलर लार्वा, उसके बाद पॉलिप फेस होता है, ये कॉलोनी होती है, ठीक है ना, बहुत सारी कॉलोनी होती है। यहां से फिर एक के ये आपका लार्वा निकलेगा एंड then ये एडल्ट, इसको कहते हैं मेड्यूसा फेस, ये एडल्ट जेलीफिश है। अब यहां पे बताते हैं कि अगर आप इनको परेशान करोगे तो ये वापस इस स्टेज में आ जाएंगे, यानी कि ये अपने आप को रिवर्स कर रहे हैं। अगर आप ये इनको लगेगा कि ये परेशान है, कोई मुसीबत आ रही है, तो ये रिवर्स कर लेंगे। बटरफ्लाई कैटरपिलर में उनका भी है, लेकिन वो, वो रिवर्स एज नहीं करते हैं। ये बड़ी गजब की बात है, आप समझ रहे हो, यानी कि एज ही रिवर्स कर रहे हैं। अभी भी हमको बहुत सारी चीजें नहीं पता है। वैसे तो जेलीफिश अगर आप इनका छह महीने, तीन से छह महीने तक ही जीती है, लाइफ स्पैन इनका इतना ही होता है, और कैप्टिविटी में है तो एक से तीन साल हो जाएगा। कैनेड्रिया में ये जो इनका पूरा साइंटिफिक मतलब इसी ग्रुप में ये आती है, अगर आप टैक्सोनॉमी की बात करें। लेकिन जो जेलीफिश हैं they are very very intelligent, और अभी हम बहुत सारी चीजों को हम अपनी बॉडी को नहीं समझ पाए हैं। जितना हम यूनिवर्स को समझे उतनी हम अपनी बॉडी को समझे, दस से पंद्रह परसेंट। तो बहुत सारी ऐसी चीजें हैं जो अभी मिली नहीं है, और बहुत सारी नेचर ने ना हर एक, बता रहे ना कि मदर नेचर ने हर एक स्पीशीज को एक काम दिया है। अब हमको नहीं पता है कि ये जो खासियत जेलीफिश को दी है ये क्यों दी है, राइट। तो जो एडल्ट जेलीफिश है मेड्यूसे, ठीक है, एडल्ट जेलीफिश ध्यान से सुनिएगा, ये आमतौर पे क्या करती हैं, ये जो बेसिकली वही फर्टिलाइज एग, फिर आपका लार्वा बनता है, फिर एडल्ट जेलीफिश, समझ रहे हैं, पहले आपका एग, देन उससे आपका लार्वा, फिर कॉलोनीज ऑफ लार्वा, वहां से आपके एडल्ट जेलीफिश जो है वो निकलती है। सोमर वेस्ट्रेलो ने ये प्रोसेस ऑब्जर्व किया कि ये पॉल वापस, वापस पॉलिप स्टेज में जा सकती है ये, ठीक है ना, मतलब वापस अपने आप को ये आप देख सकते हो ना इस फेज में, जैसे अगर मान लीजिए यहां पे है तो ये या, वापस यहां पे चली जाएंगी, ठीक है ना। तो ये यहां पे दो साइंटिस्ट ने ऑब्जर्व किया। अब इसको रिवर्स डेवलपमेंट बोला जाता है कि भाई डेवलपमेंट मतलब पुराना, लेकिन सबसे बड़ी बात ऐसा क्यों? ऐसा इसीलिए जब ये डरेंगी, जब इनको लगेगा कि हमारे साथ कोई बहुत बड़ी प्रॉब्लम हो गई। अब मैं आगे जो आपको बताऊंगा, जो इनके ऊपर एक्सपेरिमेंट हुआ है वो और ज्यादा चौंकाने वाला है। तो सबसे बड़ी बात, जो तिरुप्सोसिस दौर्नी है, ये इकलौती जेलीफिश नहीं है, एक और ऐसी स्पीशीज है, ठीक है ना, उसका नाम है मिनियोप्सिस लिदी, ठीक है ना, मिनियोप्सिस लिदी। अब देखिए मैं फिर से बता रहा हूं भैया, नाम मुझसे लिया नहीं जा रहा है। तो ये जो जेलीफिश है ये तो मैच्योर हो जाते हैं, उसके बाद यहां पे लार्वा स्टेज में आ जाते हैं, तो इनको भी इमॉर्टल बोला जा रहा है कि ये अमर है, ये कभी मरेंगे नहीं अगर ऐसा होगा तो। समझ रहे हैं मेरी बात को?
ये हिसाब किताब। अभी एक स्टडी की, ये तो 1980s की स्टडी है, ये तो कयास लगाए जा रहे थे, लेकिन इसको प्रूव कर दिया जोन सोतो एंजल और उनके कुलीग बुखार्ड ने। अब इसमें यह बताया गया कि जब हम इनको कुछ पर्टिकुलर कंडीशन देते हैं, जैसे यहां पे जो दूसरी वाली मिनियोप्सिस ली दी, दो चीजें इन्होंने, इनके उन्होंने की, क्या, एक तो इनको खाना नहीं दिया, दूसरा इनके लोब्स को कट कर दिया। देखिए आपने बॉयज देखा है, बॉयज अभी जो रिसेंट सीजन आया था उसमें वो जो, अ, उसका नाम क्या था, ब्रेन वाली जो लड़की थी, जो दिमाग जिसको होमलैंडर जो है वो रिक्रूट करता है, ठीक है ना, वो अपने दिमाग में कुछ घुसाती है, इसको कहते हैं लोबोटमी, है ना, अपने दिमाग की सर्जरी। आप समझ रहे हो, दिमाग की सर्जरी बड़ी डेंजरस चेंजेस करने होते हैं। तो अब क्या है यहां पे, सबसे पहले जैसे मैं हूं, मुझे इंसान को खाना चाहिए, किसी इंसान को आपने खाना नहीं दिया या वो खाना नहीं, तो वो स्ट्रेसफुल सिचुएशन में है ना, वो परेशान है या उसकी जान पे बना है। अब जान पे कैसे बनाएगी जब मुझ पे हमला होगा, तो दो ही चीजें हैं, या तो आप उसकी जान पे बने, आप उसको खाना ना दो। तो यहां पे इस मछली को इन्होंने खाना नहीं दिया सबसे पहली, और दूसरी चीज इनके जो लोब्स हैं, क्योंकि लोब इनके दिमाग से कनेक्टेड होते हैं, ठीक है ना, वही कट कर दिए। लोबेक्टोमी, खैर दिमाग से क्या है तो, तो इनके लोब ही एडल्ट लोब लोबेक्टोमी कर दी यहां पे। अब ये दो स्ट्रेसफुल कंडीशन है, तुरंत जेलीफिश को ये सिग्नल मिला कि अरे बाप रे मुझे बहुत बड़ा खतरा है, वापस पॉलिप स्टेट में चले गई है। आप समझ सकते हो क्या हो रहा है, मैंने आपका हाथ काट दिया, आप वापस बर्थ साइकिल में चले गए और बोला कि मैं दोबारा से वापस आऊंगा सही करके अपने आप को। टाइम रिवर्सल हो गया, आपको मार दिया, बोला मार, जैसे ही मैं मारने जा रहा हूं रुक जाओ, आपने रिवर्स कर लिया अपने आप को और बोला कि मैं वापस सही से वापस आऊंगा, ताकि ये हो रहा है इनके साथ। तो रिवर्जन सक्सेस जो है 40%, अ, जो लोबेक्टोमी भी इसमें ज्यादा था, लोबेक्टोमी से इसमें ज्यादा सक्सेस रेट था 40% था, 14% खाली स्टार्वेशन ग्रुप, ये इन्होंने बोला। पर जहां पे जो भी है ये पता चला कि ये रिवर्स कर लेते हैं अपने आप को। तो इमॉर्टल जेलीफिश, इसीलिए इनका नाम पड़ा है कि भाई ये तो कमाल ही हो गया, राइट। अब दोस्तों यहां पे रिवर्स डेवलपमेंट की अगर बात करते हैं तो सबसे पहली बात तो ये है कि इसमें स्ट्रेस, ये एक फैक्टर बहुत ज्यादा जरूरी है इनमें। क्या इंसान ऐसा कर सकते हैं? The most important is this, जो सबसे बड़ा सवाल है। देखिए इंसानों की रिवर्स एज पे बहुत ज्यादा ऑलरेडी रिसर्च चल रही है। क्या इंसान ऐसा कर सकते हैं? हमारे सेल जो है, कहते हैं ना कि आप अगले दिन जब उठते हो तो आप वो इंसान रहते ही नहीं हो, तो हमारे सेल जो है वो रोज मरते हैं, धीमे धीमे हमारे सेल जो है वो डिटोरिएट होते रहते हैं, जिसकी वजह से हम मरते हैं। तो मरना, इंसान बहुत लंबा जीता है, जेलीफिश इतनी नहीं जीती है, हम सबसे लंबा जीते हैं, समझ रहे हो। अब रिसर्चर यही बता रहे हैं कि कैसे एज को स्लो किया जाए। अब भाई अगर देखिए, बहुत कुछ साइंटिस्ट ने ऐसा कुछ दवाई वाई पे भी काम चल रहा है, एक आदमी है वो एज को रिवर्स कर रहे हैं। आपकी बायोलॉजिकल एज क्या है, ये सबसे बड़ी बात होती है। जेनेटिक टेस्ट होता है, डीएनए टेस्ट होता है, वो आपकी बायोलॉजिकल एज। अगर आपको, मैं यहां किताब रखी होगी मेरे पास, अगर आपको अपनी एज को रिवर्स करनी है अगर, तो आपको अपनी बॉडी को समझना है, और अपनी बॉडी को समझने के लिए मैं एक आपको किताब बताता हूं, सबसे शानदार किताब, वो है लाइफ स्पैन। वो किताब पढ़ लीजिए आप, वो एक ऐसी किताब है जो आपकी पूरी बॉडी को बता देगी। वो टफ किताब है एंड बहुत ही जबरदस्त किताब है, बहुत टफ किताब है, लेकिन उसको समझिए आप, वो बहुत ही शानदार किताब है। उससे आप अपनी बॉडी के बारे में सब जान जाएंगे कि कैसे रिवर्स एज होती है, कैसे कर सकते हैं, ठीक है ना। तो अभी तो फिलहाल आप लाइफस्टाइल को ही सही कर सकते हैं ताकि रिवर्स एज हो सके, है ना, लेकिन तब भी आप मरेंगे तो है ही, ऐसा तो है नहीं नहीं मरेंगे। तो यहां क्योंकि हर किसी को जवानी की बड़ी चाहत रहती है, तो क्या वापस हमारी जवानी आ सकती है? अब यहां पे बोल रहे हैं कि Jelly Fish को भैया इनके जो दो स्पीशीज है इनके नेचर को समझ के हम इंसानों में भी अप्लाई कर सकते हैं। बिल्कुल जानवर से ही तो समझा जा सकता है, जानवर से समझ के इंसानों में हम अप्लाई कर सकते हैं। लेकिन यहां पे एक चीज है कि इनके पास टेंटिकल्स है, ठीक है, जो एडल्ट के पास नहीं होते हैं, हमारे पास थोड़ी ना होते हैं, ठीक है, हमारे पास कहां टेंटिकल्स है, लेकिन इनके पास होते हैं। और ये जो टेंटिकल्स है इनका स्पेसिफिक नर्वस सिस्टम होता है। तो सबसे बड़ी बात यह है कि जेनेटिक चेंजेस होने पड़ेंगे, करने पड़ेंगे, यानी कि जीन में ही कुछ बदलाव करना पड़ेगा तभी ऐसा हो सकता है। और फिलहाल अभी तो ऐसा कुछ पॉसिबल नहीं है इंसानों में, आगे जाके हो सकता है। लेकिन ये जो रिसर्च है ये काफी जबरदस्त इंसाइट्स देती है कि आगे आने वाले समय में माइट बी पॉसिबल कि कुछ ऐसा बन जाए जिससे इंसान अपनी एज रिवर्स कर ले। तो ये लेक्चर था, I hope आपको समझ में आया होगा। बाकी आप हमारी कोर्सेज को जरूर अवेल करें क्योंकि आज आखिरी दिन है, छह बजे हम सेल को खत्म कर देंगे। Thank you so much.